नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश पुलिस भर्ती 2021 के बारे में। दोस्तों, इसमें आयु सीमा पर एक बड़ी अपडेट आई है, उसके बारे में आपको बताएंगे। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आयु सीमा को पार कर गए कई युवा। हिमाचल प्रदेश पुलिस की 1000 से ज़्यादा पदों पर होने वाली सिपाही भर्ती न होने से युवाओं के भविष्य पर संकट खड़ा हो गया है। सरकार ने पिछले बजट में इस भर्ती की जो है घोषणा की थी। घोषणा के बाद कोरोना की वजह से भर्ती शुरू नहीं हो सकी। कोरोना का असर कम हुआ तो मंत्रिमंडल ने भर्ती को मंजूरी दे दी। दो महीने पहले वित्त विभाग ने भी इसको लेकर हरी झंडी दे दी, लेकिन अब तक पुलिस मुख्यालय भर्ती शुरू नहीं कर सका है। इसकी वजह से अब उन युवाओं के लिए मुश्किल खड़ी हो गई है जो आयु सीमा को पार कर चुके हैं। दरअसल भर्ती की उम्र की जो सामान्य और आरक्षित श्रेणियों के लिए अलग-अलग उम्र निर्धारित की जाती है, बड़ी संख्या में ऐसे युवा हैं जो आयु सीमा को जो है पार कर चुके हैं। पुलिस मुख्यालय ने आयु सीमा को बढ़ाने को लेकर कोई ऐलान नहीं किया है। शायद इसमें आयु सीमा में आपको छूट नहीं मिलेगी। दोस्तों, कमेंट करके हमें ये बताएं कि आयु सीमा में छूट जो है मिलनी चाहिए या नहीं, अगर मिलनी चाहिए तो कितनी मिलनी चाहिए। ऐसे में उनके लिए सिपाही भर्ती का आवेदन करना जो है संभव नहीं है। मुख्यमंत्री कार्यालय से लेकर सोशल मीडिया के माध्यम से पुलिस तक से युवा भर्ती जल्द शुरू करने और एक साल की छूट देने की मांग कर रहे हैं। जो आयु सीमा को पार करने वाले अभ्यर्थियों की उम्र जो संख्या जो है वो बढ़ती जा रही है। उधर मुख्यालय के अधिकारी भी इस मामले में कुछ भी बोलने से बच रहे हैं। दोस्तों, कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको क्या लगता है, मिलनी चाहिए या नहीं, और अगर मिलनी चाहिए तो कितनी मिलनी चाहिए। अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। धन्यवाद।